Hello friends, welcome back to my YouTube channel. क्या आप ये जानते हैं कि आंखों में एक छोटा सा chhed होता है और वो क्यों होता है? और क्या आप ये जानते हैं कि हमारे बॉडी में इतना dna होता है जिससे सन से प्लूटो तक एक लकीर खींची जा सकती है? आप इस video में humanbody के बारे में पांच अननोन facts को जानने वाले हो जिसे सुनकर आप चौंक जाओगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए video को स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर वन, हमारे स्टोमक में यानी हमारे पेट में एक एंजाइम होता है जिसका नाम hydroelectric acid है, जिसको शॉर्ट में HCL कहा जाता है, जो हमारे द्वारा खाए गए खाने को पचाने का काम करता है और ऐसे बैक्टीरिया को भी मारने का काम करता है जो हमें बीमार कर सकता है। लेकिन आप ये सुनकर चौंक जाओगे कि HCL इतना स्ट्रांग होता है कि अगर इसका एक बूंद भी आपके हाथ पर गिर जाए तो आपके हाथ में ये एसिड hole कर सकता है और steel जैसे मजबूत धातु को भी पिघला सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर HCL इतना ही स्ट्रांग है तो फिर हमारे पेट को क्यों नहीं गला पाता। मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि HCL हमारे पेट को इसलिए नहीं गला पाता क्योंकि हमारे पेट में एक और एंजाइम होता है जिसे म्यूकस कहा जाता है, जो एक चिपचिपा पदार्थ होता है। जब HCL हमारे पेट में बनना स्टार्ट हो जाता है तब यह म्यूकस हमारे पेट में एक प्रोटेक्टिव लेयर बना देता है, जिसकी वजह से HCL का हमारे पेट पर कोई भी असर नहीं होता। फैक्ट नंबर टू, आप ये तो जानते ही हैं कि जितने भी लिविंग बीइंग यानी जीवित प्राणी है वो सेल से यानी kosika से मिलकर बना हुआ है, जो साइज में बहुत ही छोटा होता है। ये सेल इतना छोटा होता है, ये आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हो कि सिर्फ हमारे आंखों में दस करोड़ से भी ज्यादा सेल होता है और हमारे पूरे शरीर में लगभग दस ट्रिलियन से तीस ट्रिलियन सेल होता है और ये ज्यादा भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि शरीर का वजन कितना है। हमारे पूरे शरीर में सबसे छोटा सेल स्पर्म यानी शुक्राणु होता है, जो पुरुषों के शरीर में होता है, और सबसे बड़ा सेल ओवम यानी अंडाणु होता है, जो कि महिलाओं के शरीर में होता है। और पूरे लिविंग बीइंग की बात करें तो सबसे छोटा सेल माइकोप्लाज्मा का होता है और सबसे बड़ा सेल शुतुरमुर्ग का अंडा होता है। फैक्ट नंबर थ्री, आप ये तो जानते ही हैं कि हमारा शरीर सेल से मिलकर बना होता है, यानी कि कोशिकाओं से मिलकर। हमारे शरीर में सिर्फ रेड ब्लड सेल को छोड़कर लगभग हर एक सेल में dna होता है। dna का पूरा नाम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है, जो सेल के अंदर न्यूक्लियस में पाया जाता है। हम इंसानों में निन्यानवे परसेंट dna सेम होता है, सिर्फ एक परसेंट dna ही एक दूसरे से अलग होता है, जिसकी वजह से हम एक दूसरे से अलग दिखते हैं। एक सिंगल सेल में दो मीटर तक dna होता है और एक इंसान के पूरे शरीर के dna को मापे तो लगभग साठ ट्रिलियन मीटर होगा, जो सूरज से पृथ्वी तक छह सौ बार चक्कर लगा सकता है। फैक्ट नंबर फोर, आप ये तो जानते ही हैं कि हर इंसान के fingerprint अलग-अलग होते हैं, चाहे ये fingerprint पैर के हो या हाथ के। यहाँ तक कि जुड़वा जन्म लेने वाले लोगों के भी एक दूसरे से अलग fingerprint होते हैं। जन्म से लेकर मरने तक हमारे शरीर में बहुत से बदलाव आते हैं, लेकिन fingerprint कभी नहीं बदलता। यहाँ तक कि अगर उंगलियों में चोट लग जाता है या उंगली जल जाती है तब भी ये fingerprint वापस से वैसे ही निकल आता है। ऐसा क्यों होता है ये आज तक किसी को भी नहीं पता। Fingerprint हमें किसी भी चीज को ग्रिप बनाकर मजबूती से पकड़ने में मदद करता है। अगर fingerprint नहीं होता तो हम किसी भी चीज को अच्छे से नहीं पकड़ पाते।
फैक्ट नंबर फाइव, अगर आप ध्यान से अपने आंखों को आईने में देखें, खास करके इसके निचले हिस्से में, तो आपको एक छोटा सा छेद दिखाई देगा। इस छेद को वैज्ञानिक भाषा में कहते हैं लैक्रिमल पंक्टम। यह दोनों आंखों में होता है। यह थोड़ा नीचे की तरफ छिपा हुआ होता है। बहुत से लोगों को लगता है कि इसमें से आंसू निकलते हैं, पर ऐसा नहीं है। इसकी खास बात यह है कि जब आप रोते हो, ज्यादा रोते हो, तो आपके आंखों से ज्यादा आंसू आते हैं। तब यह लैक्रिमल पंक्टम ज्यादा फैल जाता है, तब आप इसे अच्छे से देख सकते हैं। जब आंखों से ज्यादा आंसू आने लगता है तब ये आंसुओं को नाक की तरफ मोड़ देता है, जिसकी वजह से जब आप ज्यादा रोते हो तो आपकी नाक भी बहने लगती है। बहुत कम लोगों को ये बात पता है। अगर ये बात आपको आज ही पता चला है तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक good bye and take care.